चाबल पर डालके खाजाएगे नहीं तो खुझ ऐसे खालेगे संत्रेकारस निकाला तो उसके जो फाइवर्स निकल गए उनको भी किसी तरह से खालीजे जूस निकालने के बाद कोई भी फाइवर वेस्ट मत करिये क्योंकि वही फाइवर है जो आपको हर्ड अटेक से बचाएगा ट्राइग इलिस्राइग आपका कंट्रोल करेगा आपके पेट को साफ करेगा आपकी लार्ज इंटिस का इंको ग्लीट करेगा क्योंकि वो ज़ाडू और पोचे के लेता है फाइवर जिसे घर में ज़ाडू को चा होता है जो सफाई करने में सारा फाइवर आपके शरीर को साफ करता है इसलिए फाइवर जाना ही चाहिए पेट नहीं अब जूस के साथ प्री ले पाता है तो पीछे से खा लीजे या पहले खा लीजे बाद में जूस पी लीजे फाइवर होना ही चाहिए दो सुत्र हो गए केला सबसे अच्छा होता सुबह हर फ़लन सुबह सबसे अच्छा है दुबहर को थोड़ा कम अच्छा है रात को बिलकुल अच्छा है